नमस्कार दोस्तों स्वावेत आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल टेक्निकल गार्डिनिंग विद अभी में हैं दोस्तों आज हम एक ऐसे फटलाइजर के बारे में बात करेंगे जो आप आपके पास कार्डिनिंग करते हैं देड़ सारे पौधे हैं पर टाइम की कमी है आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप जो कंपोस्टिंग है कावड़न कंपोस्ट से लिक्विड मैनियूर बना पाएं आप तो बार-बार जाके चला नहीं सकते हैं तो टाइम की कमी की वज़े से अगर आप कंपोस्टिंग नहीं कर पा रहे हैं और चुकि पौधों को लिक्विड कंपोस्ट देना काफी जरूरी है उनकी ग्रोथ के लिए बहुत ही उपयोगी है तो उसका इस सॉलिशन है मार्केट से ready to use compost आप लेके आईए और उसको 10 से 15 मिनट आप टाइम दीजिए और वो ready to use होगा आप अपने किसी भी प्लांट पे चाहे इंडोर प्लांट हो आउट्डोर प्लांट हो कैसा भी प्लांट हो उस पर कीजिए और उसका best result देखने को आपको मिलेगा तो वीडियो में आखिर तक बने रहीएगा मैं दो तरीके बताऊंगा चुकि लिक्विट में भी है और ग्रेंवेल्स फॉर्म में भी मिलेगा यह तो कैसे यूज करना है क्या तरीका है लिक्विट फॉर्म में कैसे यूज करे सारी चीज़े वीडियो में हम डिसकस करेंगे बात करेंगे और इसकी मैं आपको लास्ट में रिजल्ट भी दिखाऊंगा कि कितना अच्छा रिजल्ट इसका मिलता है आपको तो वीडियो में कोई पार्ट स्किप मत कीजिए और अगर चैनल पर नए है अभी तक चैनल को भेल आपको दिखाता हूं कि में किस फटलाजर की बात कर रहा हूं क्या है वो है दोस्तों सीविड लिग फटलाइजर अब सीविड फटलाइजर है क्या यह बनता कैसे दोस्तों तो मैं आपको बता दूँ देखिए एक समुद्री सहवालों से बना हुआ फटलाइजर है, जो समुद्र में धेर सारी आपको घासफुस या जो सहवाल जिवार दिखते हैं, उनसे रेडी किया गया फटलाइजर है, जिसमें धेर सारे न्यूट्रियंट्स मिलते हैं, मैक्रो जो ट्रेसिए ऐलिमेंट्स होते हैं, भो बहुत जादा मात्रा में होते हैं, और इसको रेडी किया जाता है, एक प्रोस्स Cathedral, और इसको liquid फ़र्म में भी काफी जादा конц silkwood और इस पकार देखिए granule फ़र्म में भी आपको मिलेगा, तो दोने ही फ़र्म में हैं, आप इसको कि पौदे हैं जिनमें इसको यूज करने के बाद भी आपको एक्स्ट्रा कंपोस्टिंग करनी पड़ेगी जो हैवी फीडर है जैसे आप बेजटेवल गार्डनिंग करते हैं तो उसमें आप इसको यूज करने के साथ साथ कावडंग कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट, बोन मील, बनाना पील फर्टलाइजर, ओनियन पील फर्टलाइजर ये सारी चीज़े भी आपको रेगुलर यूज करते रहना है, तभी आपको उसमें बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलेगा, लेकिन जो हैवी फीडर नहीं है, जैसे एरेका पाम हो गया है, कड़ी पत्ता है, या फि किसी भी और फर्टलाइजर को यूज करने की आवसकता नहीं पड़ेगी, तो आइए अब हम प्रोसेस देख लेते हैं कि हमें यूज कैसे करना है, तो ये देखिए जो लिक्विड फर्टलाइजर है, इसको आप मार्केट से नरसरी से भी ले सकते हैं, आनलाइन भी ले सकत तो इसको आपको यूज कैसे करना है, अब हम उस पर चलते हैं, तो दोस्तों देखिए यूज करने का जो इंस्ट्रक्शन है वो बोतल पर ही लिखा होता है, तो मेरे बोतल पर है, करीब दिखा हूँ आपको, देखिए 7 ml एक लिटर वाटर में, तो 7 ml इसका हम लेंगे, तो 7 ml के हिसाब से, ये मेरा करीब 2.5-3 लिटर पानी है, तो इसमें हम, दिखाता हूँ मैं आपको, हम इसमें करीब करीब 20 ml के आसपास ले लेंगे, तो ये देखिए इसमें मार्क बना हुआ है, देखिए यहां बोत इसमें धकन पर मार्क बना हुआ, इसमें ले लेंगे, और अच्छे से हम इसको मिला लेंगे अब दोस्तों मैं एक चीज आपको बता दूँ कि कोई भी फैटलाइजर आप यूज करें तो continue नहीं यूज करना चाहिए किसी पौधे में चाहें यह सीवीड हो बनाना पील हो ऑनियन पील कोई फैटलाइजर यूज करना है आपको तो उसम देखर यहिस सेक चे करना अब लिक्वड फैटलाइजर रेडि है इसको दो तरीके से यूज कर सकते हैं पहला तरीका है कि इससे डारेक्ट आप सोयल में डालिए तो किसी पी सौयल में जिसमें डालना है अपूस में गमले की साईेस के हिसाब से इसको आप अपने पौधें यूज कर सकते हैं खास करके 15-20 दिन के अगर आप सिर्फ यही यूज कर रहे हैं तो 15-20 दिन के गैप पे आप इसको यूज कीजिए आप कोई भी एक्स्टा फर्टलाइजर यूज करने के आप सकता आपको बिल्कुल नहीं पड़ेगी और फ्लारिंग फ्रूटिंग काफी अ अगर आपको दिखा रहा हूँ अगर आपके पौदे में फ्लारिंग नहीं आ रही है तो मैं आपको दो चीजे बताता हूँ पहला अगर आपके किसी पौदे में फ्लारिंग रुक गई है तो आप उसमें पहले तो एनपी के बैलेंस देखिए फिर भी अगर फ्लार नहीं और उसकी हलकी प्रूनिंग कर देगी 100% आपकी पौधे में फ्लॉरिंग स्टार्ट हो जाएगी तो ये तो तरीका हुआ दोस्तों मिट्टी में देने का अब दूसरा तरीका हम देखते हैं उसमें क्या करना है हमें कि इस्प्रेयर बोतल में हमें इस सल्यूशन को भरना है और अपने प्लांट्स पे इस्प्रे करना है सभी पत्तियों पे इसको इस्प्रे करेंगे और इस्प्रे करेंगे तो उससे पहले देख लेंगे पत्तियां साफ होनी चीए क्योंकि अगर पत्कें साफ नहीं है, तो इस्प्रे करने का कोई फायदा नहीं होगा, तो देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ, यह दिनका प्लांट मेरा, फ्लारिंग स्टेज पे है, फिर भी हम इस पे स्प्रे कर लेते हैं, खास करके कोसिस कीजिए कि उन पौधों पे फ्लारिंग स्टार्ट नहीं हुई है, तो जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, तो यह देखिए, यह मेरा अप्राजिता का पौधा है, इसकी अभी हमने ट्रंस्प्लांटिंग करी हुई है, और इसमें देखिए, आप नई ग्रोथ आनी स्टार्ट हो गई है, तो इस पे हम इ दूसरे मेथड पे, दूसरा मेथड क्या है कि यह ग्रेनोल स्पॉम में मिला हुआ है, यह चुकि आपको काफी जादा चीप पड़ जाएगा, सश्ता हो जाएगा आपके लिए, तो इसको भी आप यूज कर सकते हैं, इसको यूज करने के लिए आप पौट साइस के हिसाब है या उससे छोटा है, तो हाफ एक चम्मच या आधा चम्मच यूज कर सकते हैं, तो यह देखी, यह मेरा लंटाना का पौधा है, और यह बारा इंच के पाट में लगा हुआ है, तो मैं इसमें दो चम्मच गूंगा, जो हमारा सीविड ग्रेनोल फॉम में फर्टलाइजर है, तो हम गंबले के चारो तरफ इस प्रकार से डाल देना है, और डालने के बाद इसको हमको गुडाई करके, इसको मिट्टी के अंदर, जो भी ग्रेनोल्स हमने दिये हुए हैं, यह उपर की सता पर नहीं रहना चाहिए, इसको मिट्टी के अंदर दबा देना है, हलकी ग्रेनोल्स हैं, सबने मिट्टी के अंदर दबा दीजे, और फिर इसमें कर दीजे आप वाटरिंग, इसमें एक चीज आपको ध्यान रखनी है, कि हैवी वाटरिंग नहीं करनी है, बाकी कमपोश्टिंग में कहते हैं, कि कमपोश्टिंग करने के बाद अच्छे करते हैं, पर इसमें हमें नॉर्मल वाटरिंग करनी है, बहुत ज़्यादा है भी नहीं, फिर ये ग्रेनोल्स रूट्स में जाएगा सीधे, और वहां से डिजॉल्व होगा, और डिजॉल्व होकी अपना काम करना स्टार्ट करेगा, जेकि जो भी सीविट का जो काम होता है मेन काम मैं बता हूँ, मिट्टी में रूट ग्रोफ को बहुत ज़्यादा प्रमोट करता है, जो भी वैक्टिरिया होते हैं, जो अच्छी वैक्टिरिया होते हैं हमारे मिट्टी में, उनको ये एक्टिवेट करता है और वो रूट के लिए काफी ज़्यादा फायदे मन्द होते हैं तो जब आपके रूट सिस्टम में कोई आपको खामी नजर आये कमी नजर आये तो आप एक बार जरूर सीवीड ग्रेनुल्स यूज कीजी अपनी मिट्टी में मैं अपने एक्सपिरेंस के आधार पर कहता हूं कि वह आपको 100% पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मि कॉजिटि अगर आपके पास लिखीड फेटलार नहीं है इसका लड़िक्विड का तो आपके पास अगर ग्रेनुल्स है तो उससे भी आप लिक्विड फेटलाइजर तैयार कर सकते हैं एक लिटर पानी में एक से liter चमच आप सीविट घ्रेणौल्स का यूज कीजी और उसको 5 घंटे के लिए भिगा के छोड़ दीजिए उस एर टाइट मत करजिए बस पानी के अंदर डालके एक लिटर पानी में उसको छोड़ दीजिए और उसको फिर आप अपने प्लांट्स पे एजल लिक्विट फर्टलाइजर यूज कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें कोई सुझाओ हो कोई सवाल हो तो कमेंट वाक्स में लिखना ना भूलें बहुत बहुत धन्यवाद